Hi guys, welcome back to my YouTube channel. I hope आप लोग ठीक ठाक होंगे। सो, आज के वीडियो में हम जो है वो सेल्फ स्पॉन्सर को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि क्या आप सेल्फ स्पॉन्सर हो सकते हो, अगर हो सकते हो तो क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए और क्या जस्टिफिकेशन ऑफ प्रूफ आप उसमें दे सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बात, अगर आप नए हैं हमारे इस चैनल पर तो प्लीज़ SUBSCRIBE करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर फिर आपने कोई चीज़ पर्सनली पूछनी है तो मेरा Instagram डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाके आप मेरे Instagram पर भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस बात से कि क्या ये वाकई में पॉसिबल है कि आप ख़ुद को स्पॉन्सर करो इटालियन student visa के लिए, कि आप सेल्फ स्पॉन्सर बन सकते हो। तो इसका जवाब बिल्कुल हाँ में है, क्योंकि आप बिल्कुल अपने आप को सेल्फ स्पॉन्सर कर सकते हो। सेल्फ स्पॉन्सर के नाम से ही पता चल जाता है कि ये स्पॉन्सर जो है वो सेल्फ है, ख़ुद को आप स्पॉन्सर कर रहे हो। मैं खुद पर्सनली बहुत सारे ऐसे केसेस देख चुका हूँ और जानता हूँ लोगों को जिन्होंने लास्ट ईयर जो है वो ख़ुद को स्पॉन्सर किया था, जो अपने स्पॉन्सर थे, सेल्फ स्पॉन्सर, और उनका वीज़ा लग चुका है। तो इस बात में इस बात में बिल्कुल सदाकत है कि आप स्पॉन्सर कर सकते हो। और ज़्यादातर ऐसा होता है कि लोग जो है ना वो रिकमेंड करते हैं कि यार आप जो है ना ख़ुद को स्पॉन्सर करो। उसमें ये होता है कि थोड़ा सा केस आपका स्ट्रॉन्ग हो जाता है। अब ये मत पूछिएगा कि केस कैसे स्ट्रॉन्ग हो जाता है या मुझे कैसे पता। देखो, ये इसका पता तब चलता है जब जो वीज़ा लगते हैं ना लोगों के, तो उसका एक रेशो निकलता है, एक रेशो बनता है, उस पर देखा जाता है कि किस बेसिस पर ज़्यादा वीज़ाज़ लगे हैं। जो लास्ट ईयर और उससे लास्ट ईयर जो वीज़ाज़ लगे थे, तो वो जो देखा गया है उसमें जो सेल्फ स्पॉन्सर वाले जो स्टूडेंट्स थे उनकी एक अच्छी अमाउंट है, अच्छा रेशो है उनका, जिनका सेल्फ स्पॉन्सर पर वीज़ा लगा है। तो इसीलिए कहते हैं कि ये एक रिकमेंडेड मेथड है। बात स्टार्ट करते हैं कि डॉक्यूमेंट्स और बाकी चीज़ें हमें क्या-क्या चाहिए होंगी। लेट से मैं अपने आप को स्पॉन्सर करना चाहता हूँ इटालियन student visa के लिए, तो मेरे मेरे बैंक अकाउंट में जो रिक्वायर्ड अमाउंट है वो होनी चाहिए। और वो रिक्वायर्ड अमाउंट कितनी है? लास्ट ईयर की जो वीज़ा फ़ाइल प्रिपरेशन मैं करते हुए मैंने आपको एक फ़ाइल दिखाई थी, उसके एक पेज पे लिखा था कॉन्सुलेट का जो वो पीडीएफ फाइल थी उस पर छः हज़ार एक सौ यूरोस थे। अगर हम पीकेआर में बात करें तो आप सिर्फ उसको पच्चीस लाख कह दो। अब मैं पच्चीस लाख या तीस लाख इसलिए मैं कहता हूँ कि सेफ साइड पर रहने के लिए थोड़ी सी अमाउंट ज़्यादा रखो तो आपको वीज़ा लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो फॉर एग्जांपल आपको पच्चीस लाख चाहिए और वो पच्चीस लाख आपके अकाउंट में होने भी चाहिए। मैं सेल्फ स्पॉन्सर हूँ, मेरे अकाउंट में पच्चीस लाख होने चाहिए और उस पच्चीस लाख की बैंक स्टेटमेंट में शो करूँगा कि भाई मेरे अकाउंट में जो पच्चीस लाख हैं और वो ट्रांजैक्शंस होती रही हैं। फिर अब ये पैसा जो है इसको आपने जस्टिफाई भी करना होता है कि ये पैसा आया कहाँ से। ऑब्वियसली सेल्फ स्पॉन्सर हूँ, पैसा है तो कहीं ना कहीं से आया है। तो वो पैसा लेट से मैं जॉब करता हूँ, मेरी सैलरी जो है कोई एक लाख है पर मंथ, ठीक है, मेरी सेविंग्स भी हैं और उससे मैंने पैसे बना लिए हैं, ठीक है। तो मैं छः महीने की बैंक स्टेटमेंट दिखाऊंगा और साथ में डॉक्यूमेंट में अपनी मैं सैलरी स्लिप दिखाऊंगा, अपना जॉब लेटर दिखाऊंगा, छः महीने की सैलरी स्लिप उसमें अटैच करूँगा कि हाँ यार मैं जॉब करता हूँ तो ये मेरी पर मंथ इतनी सैलरी आती है, तो इस सैलरी से मैं सेविंग्स करके तो मैं इतने पैसे बना सकता हूँ।
साथ में फिर आपका आ जाता है जॉब लेटर कि उसमें ये मेंशन होता है कि ये बंदा हमारी कंपनी में जॉब कर रहा है। मैं किसी बैंक में जॉब करता हूँ तो मैं वहाँ से वो निकलवा लेता हूँ कि जब आप जॉब स्टार्ट करते हो तो आपके एक ऑफ़र लेटर आता है कि यार आगे आप ज्वाइन करो। सो आप वो उसमें अटैच कर सकते हो और या फिर कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है जो मोस्टली जो है कंपनीज वगैरह देती हैं कि आप का मतलब अब से ये टाइम पीरियड स्टार्ट हो गया है, आज के बाद से आप हमारे ऑफिस में काम करोगे, तो वो कॉन्ट्रैक्ट या जॉब लेटर और सैलरी स्लिप साथ में आप ये अटैच कर सकते हो। आप ये सारे डॉक्यूमेंट जो हैं वो वीज़ा फाइल के साथ अटैच करते हो। तो इसके साथ एक और बात आपने अपने जहन में बिठानी है कि अगर आप अपने ख़ुद को स्पॉन्सर कर रहे हो तो आप भी फाइलर होने चाहिए हो। ऐसा नहीं है कि आप कोई और स्पॉन्सर कर रहा है तो जस्ट वो फाइलर होगा। आप सेल्फ स्पॉन्सर हो तो आप भी ख़ुद को फाइलर बनाओगे, शो करोगे। अब फाइलर का क्या मतलब है? आप टैक्स पेयर होने चाहिए हो। अगर आप टैक्स पेयर नहीं हो तो मैं बार बार बताता हूँ कि ये कोई मुश्किल बात नहीं है कि आप पाकिस्तान में कराची में हो तो आप डीसी ऑफिस के बाहर कोई बंदे बैठे होते हैं या किसी भी एडवोकेट से बात करके आप अपने टैक्स रिटर्न्स जो हैं वो सबमिट करा सकते हो। पाँच छः हज़ार लगते हैं, उसमें आप अपने टैक्स रिटर्न्स करा सकते हो और फिर उसके साथ साथ जो है फिर पिछले दो साल के टैक्स रिटर्न्स भी बन जाते हैं। अब ये मत बोलना कि यार मैं अभी जस्ट जो है वो टैक्स पेयर बनाऊँ तो किस तरह मेरे पिछले साल के टैक्स रिटर्न्स बनेंगे, तो वो भी बन जाते हैं। अगर आप फाइलर हो गए तो आपके टैक्स रिटर्न्स भी बन जाएंगे। तो यहाँ तक आपकी आधी जो है वो वीज़ा फाइल प्रिपेयर हो गई है, डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर हो जाते हैं। तो बैंक स्टेटमेंट आपकी जो है वो एक और क्वेश्चन अचानक से मेरे माइंड में आया कि लोग पूछते हैं कि बैंक स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट छः हज़ार एक सौ यूरो है और हमारी मास्टर्स की डिग्री दो साल की है, तो मतलब हमें बारह हज़ार दो सौ यूरोज़ बैंक में शो करने होंगे, बैंक अकाउंट में या स्टेटमेंट में। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपने जब वीज़ा वीज़ा फाइल सबमिट करते हो तो तब आपके अकाउंट में छः हज़ार एक सौ होने चाहिए, मतलब इससे ज़्यादा होने चाहिए। तो ऐसी कोई लिमिट नहीं है कि आप दो साल के लिए पैसे जमा करा रहे हो या तीन साल के लिए करा रहे हो, जस्ट इतने ही पैसे होने चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स की अगर हम बात करें, तो मैं पहले तो आपको बता चुका हूँ मोटे मोटे डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए होंगे। तो एक दफ़ा फिर उसको एक सीक्वेंस में मैं रिपीट करता हूँ अपने नोट्स के हिसाब से। तो सबसे पहले आपको दो साल के जो टैक्स रिटर्न्स चाहिए होते हैं, दो साल के आपने सबमिट कराने हैं। तो उसके बाद फिर आपको चाहिए होगा जहाँ आप जॉब करते हो उसकी सैलरी स्लिप, और उसके बाद आपका जॉब कॉन्ट्रैक्ट है, और फिर आपकी बैंक स्टेटमेंट है। बैंक स्टेटमेंट के पैसे आपको बता चुका हूँ कितने चाहिए होंगे, और वो बैंक स्टेटमेंट जो है वो आपकी जो अमाउंट है वो जस्टिफाई होनी चाहिए। अब वो जस्टिफाई कैसे होती है? वो जस्टिफाई होती है आपके टैक्स रिटर्न से या फिर आपकी सैलरी स्लिप से। उसके बाद फिर आपका आ जाता है कवर लेटर। कवर लेटर में जिस तरह अगर आपको कोई और स्पॉन्सर है तो उसमें आप मेंशन करते हो कि ये मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं, ये इसमें मैंने ये अटैच किया, ये मेरे स्पॉन्सर हैं, तो सारी चीज़ें उसमें अटैच करते हो, डिटेल उसमें मेंशन करते हो। जैसे मैंने अपने कवर लेटर में मेंशन किया था कि मैं जो हूँ, मेरा यहाँ पर एडमिशन हुआ है, मैं यहाँ रहता हूँ, यहाँ पैदा हुआ हूँ और मेरा एडमिशन यहाँ पर हुआ है, तो साथ में मेरे दो स्पॉन्सर हैं, तो एक कितनी स्टेटमेंट है, एक कितनी स्टेटमेंट है, ये स्पॉन्सर ये करता है और दूसरा स्पॉन्सर ये करता है। मैंने अच्छे से जाके पढ़ना है, पढ़ के वापस आके अपने कंट्री को सर्व करना है। <clears throat> तो ये आप मेंशन करते हो। तो इसी तरह जब आप कवर लेटर लिखोगे अपना तो उसमें सारी आप अपनी डिटेल्स लिखोगे कि आप आपका पैसा आया कहाँ से, आप करते क्या हो, तो ये सारी चीज़ें आप उसमें मेंशन करोगे और फाइल सिंपली फ़ाइल जाके सबमिट करोगे। तो इसी इन्हीं सब डॉक्यूमेंट्स के साथ आपकी वीज़ा फ़ाइल जो है वो रेडी हो जाती है। तो आपकी दो चीज़ें हैं, एक आपका वीज़ा फ़ाइल है, दूसरी आपकी डीओवी है। डीओवी डिक्लेरेशन ऑफ वैल्यू, और आप डीओवी को हटा लें तो आपका सीमिया हो जाएगा। तो एक तरफ आपका सीमिया है, एक तरफ आपके वीज़ा के डॉक्यूमेंट्स हैं। आप वीज़ा डॉक्यूमेंट्स और सीमिया दोनों को साथ अटैच करके जाके कॉन्सुलेट में या इस्लामाबाद एम्बेसी में जो आपकी आपकी अपॉइंटमेंट होगी उस डेट को जाके आप सबमिट करोगे, दैट्स इट. साथ में और भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उन डॉक्यूमेंट्स में आपकी जो है वो फ़्लाइट टिकट होती है, अकोमोडेशन होती है, आपकी प्री इनरोलमेंट, ये सारी चीज़ें बात की बातें हैं। तो जस्ट मकसद था आपको सेल्फ स्पॉन्सर समझाना। अगर बात करें सेल्फ स्पॉन्सर की तो आपने कहीं से तीस लाख अरेंज कर लिए, लेकिन अगर आप अभी तक टैक्स पेयर नहीं हो, आप फाइलर नहीं हो, तो आप उस अमाउंट को जस्टिफाई कराना चाहते हो कि यार हम कैसे जस्टिफाई करें, या आपकी सैलरी साठ हज़ार है, पचास हज़ार है, तो क्या करें। तो देखें, मैं जस्ट आपको बताने के लिए, हेल्प के लिए मैं बता रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि ये चीज़ मुश्किल नहीं है कि नहीं हो सकती है, ये चीज़ बिल्कुल हो सकती है। आप डिसहार्ट मत हो, अभी से हार मत मानो, थोड़ा सा ट्राई करो। देखो कहते हैं ना, ढूंढने से खुदा मिल जाता है। और अगर आप पाकिस्तान से अप्लाई कर रहे हो, कराची में है, तो आपको हर जगह कोई ना कोई जुगाड़ मिल जाएगी। तो दिल छोटा मत करो और सारी चीज़ें हो जाती हैं। जस्ट आपको समझाने के लिए एक इशारतन मैं ये बात कह रहा हूँ कि हो जाती हैं चीज़ें। जस्ट आपने थोड़ा सा जो है ना देखना है कि आपको रास्ता कहाँ से दिख रहा है, या आपने अपने लिए थोड़ा सा रास्ता बनाना है। बाकी आपके लिए गुड लक। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और काफ़ी कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। और अगर कोई चीज़ समझ नहीं आई या कोई फिर कोई बात पूछनी है आपने, कमेंट सेक्शन खुला है तो आप वहाँ पूछ सकते हैं। और I am back on Instagram, आप मुझे Instagram पे फॉलो करें और फिर वहाँ भी पूछ सकते हैं।